अलो दोस्तों नमस्कार आज मैं बॉक्सीं ये ट्रिव्यू करने वाले बहुत ही बेहत्रिंट जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये हैवल्स का हैड्रायर है जो कि कुछ इस प्रकार से इसके बॉक्स की पेकिंग है ये जो मैंने जो हैड्राय मंगाया है मैंने इक अमेजों से मंगाया है जो कि मुझे करेबन इसकी प्राइस की बात करें तो यह 999 मतलब 399 के आसपास मुझे बिल गया था और इसकी कुछ यहां पर डीटेल्स होगेर दे सब्सक्राइब दिक अन्बक्स करतें के बात मैं इसके साथ अन्बॉक्स करने के बाद में इस को यह मेरे बात के के साथ अधा सब्सक्राइब करने वाले हैं दोनों कैसे लगने वाले हैं तो वीडियो के साथ मैं बने रही है और गाइस अगर आपने अभी दख चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीदिए तो चलिए जल्दी से अन्बॉक्स करते हैं आप आ, अ, अ, तो यह, सबसे पहले कुछ इस प्रकार का यह nozzle आता है जो की अलग से इसमें दिया हुआ है, और यह nozzle अगे fit होने के बाद अपना जो एयर का flow रहता है, जो constant एयर का flow के लिए काम में लिया जाता है, तो इसके इस प्रकार से हैं, और इसके बाद दुर, यह कुछ इस फरकार से अपना हैड राय आता है उसके साथ में बॉक्स में कुछ में नहीं आता है इसको एक बार साइड में रख देता है और साथ में एक यूजर मैनूल आता है इसमें काफी छोटा से यूजर मैनूल से हैं अगर आप कोई इंफोर्मिशन चाहिए तो आप य अच्छा है इसके तर और यह अपना हेवल्स का HD 3151 है जो भी 1200 वोट के आसपस है और इदर की देखें नेट अगरा काफी अच्छी दे रहे है बहुत ही सांदार इसमें पर दे रखा है और साथ इदर की साइड भी देखेंगे आगे इस साइड से भी काफी अच्छा और इ इसके साथ में अगर आपको कॉलिंग के समर्ला आप कौनली ब्लॉवरी चलाना तो इसके यह बटन दबाके यह कूल शॉट बटन आता है इसको प्रेस करके रहेंगे तो यह अपना इसका हीटिंग वाले अलिमेंट हो बंद हो जाता है उसकी सप्लाई काट हो जाते जिसकी ठंदी हओ Colin लगता है तो कुछ इसकी बार दिया के काफी अच्छा उन मिकरती आप यह कुछ सब्सकार से और इसकी price की मैंने discuss कर लिया है अब इसको practically check अपन जल्दी से करेंगे और इसकी अभी देखे तो यह hair dryer है और यहाँ पर कुछ information दे रिखा और यह fully made in India है और यह वाला hair dryer जो latest अभी जो मंगाया है वो भी 999 का है 999 का है और अब दूसरा जो मैंने एक पहले मंगा रहा हूँ जो दो लाइस टू यह से use कर रहा हूँ यह वाला कुछ इस प्रकार से है इसकी price की बात करती यह 999 का ही था यह यह भी मैंने Amazon से ही मंगाया था तो कुछ इस प्रकार से है और इसकी video मैंने अपने चैनल पर डाल भी रेखिए तो वहां से अब check out भी कर सकते है इसकी design का कुछ देखिए काफी अच्छी design थे इसकी भी इसकी look wise काफी अच्छा था यह भी current में working भी है यह मैंने किसी और के लिए बंगाया है और यह मैंने personally में use कर रहा हूँ इन डोनों का काफी अच्छा इसमें जो output है इसका और इसमें देखिए थे यहां पर 3 mode आते थे इसमें 1 cold, 2 warm पर और 3 hot पर तो वह इसमें cold कर नहीं आके यहां पर cold short button दे दिया है वस इतना सा difference है इसमें तो दोनों का आपने देख लिए इसके उपर कुछ इस परकार से दोनों का normal सा changes कोई ज्यादा changes नहीं है इसको एक बाद टेस्ट करके देखते तो एक बाद टेस्ट करके बता दो आपको तो अब अपना जल्दी से मैंने इसको power supply से connect कर दिया है अब इसके हवा की जो इसका फ्रेशर है उसको चेक करने के लिए कुछ इस परकार से मिने पेपर ले जा ताकि आपको पता चलेगी इसका प्रेशर और इसकी जो हवा है वो कितली तेज है कुछ इस परकार से जल्दी से इसको on करते है यह जो normal speed है इसके उपर और इसकी full speed अपना जो high पे करते हैं तो इसमें high heat निकलती है अभी जो warm है नॉर्मल ही अपना नॉर्मल गरम है और इसके वो थाड़ के उपर करेंग तो फुल इसमें heat निकलने लगती है और जिसकी विजह से अपना आप अपना फुल मोड पे इसको यूज कर सकते हैं हाइब मोड पे सकते हो तो जिस प्रकार से मैं आपको पूरा completely एक वाइद बता देता हूँ कि अखुपये सब्सक्राइस साथ था कि यहां पर द meno केसा है कपी हमें करने के लिए येहां पर हैंगी किसाते है ऐसे अगले ने पर अब अगर और हम के शुड़िए और यह नोजल है जो यह भी रिमोब लग रहा आप नोजल यूज नहीं करना चाते है तो इसको रिमोब परके अप रक सकते हो तो कुछ से यहां पर लगा पी सकते हो अपने को य काफी अच्छा है और यहां पर अच्छी means दे रहे के ताकि इसके अँदर नहीं गुसे तो कुछ काफी अच्छा है तो आपको यह कैसा लगा है आपनोंगे कमेट करके जरूर बताएं और इसी प्रकार की ओवर वीडियो दिखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलें मैं मिलता हूं इसी प्रकार की ओवर वीडियो के साथ जहीं